हेलो दोस्तो गूद मॉर्निंग स्वागत है हमारे टूब चैनल में तो कैसे हैं आप सब आशा करती हूं ठीक होंगे तो मैं आप सब बता दू आप मेरे क्या बता हूं आप सभी को पता है कि कल रक्षण बंदन था एक तीस तरीक को बहुत कम लोग एक तीस तरीक को मनाये थे अक्षा बंदन क्योंकि एक तीस तरीक को भर दिन था तो हम बता दे कि हमारे चाची यहां पर दो रहती हैं घजयाबाद में हमें भी घजयाबाद में ही रहती हूं तो बो लोग अलग रहती हैं यह छप्रोला फाटक को उस पार पढ़ती है हमारे एक चाची यह नदी की है अच्छ प्रोला फाटक पार करो फिर चले जाओ ज्यादा दूर नहीं है वहां से 10 मिनट का रस्ता है यहां से ज्यादा ज्यादा 15 मिनट का और एक चाची है हम हर दुआ नहाने के लिए गये थे आपे चोटा हरदवार दुदर देती हमें ज्यादा दिखाए थी मेरा वीडियो में जाके देखिया वह चाची है तो अभी 10 दिन हुआ तो उनके रूम पे गये थे तो फिर हमें सरम लग लग जाने में कि अभी गये थे अभी क्या जाए फोन कि आने के लिए तो ना आ आये व हम तो में बताए कि आ जाएंगे पुश पुश के लेकिन नहीं आये और ये चाची जो है छप्रोला फाटक पा रहे हैं कौन सा गाहा है मैं भूल गई हूं तो वह बार-बार फोन कर रहे थे आ जाओ आजाओ फिर भी आभी आए थे आधी रास्ते में लेने के लिए फिर सो ते नहीं तो और यहां पर बहुत दिन हो गया खाय तो फिर गया है और दूर होते तो नहीं पाटफ चाला पड़ा हूं तो menyt Sharma में जान पनाी नहीं जोर से चाला पड़ा हूं तो कैसा जाते आधयाए खातो शाम कई ते लगत प्रच अ चला पड़ा ख़चा अनी प्रद इतना बड़ा बड़ा फोड़ा हो गया है पेर में उनके और बहुत धकान हो गए थी इसलिए बोले कि उतना दूर नहीं जा पाऊंगा मैं अब यहां फिर यह बार बार यहां भी आने का इनका मन नहीं था लेकिन चाचा चाची सब और भाईया भी फोन करके बुला रहे थे फिर बोला कि चला तो फिर इन जा रहे थे तो उदह से भाईया भी आये थे तो फिर हम उनके चले गए तो वहां का भी वीडियो डाली हूं अब लोग जरूर देखियागा हमें सपोर्ट जरूर करिएगा लैक से स्क्राइब जरूर करिएगा दोस्तों और भे सरा प्याज अब कल हम वीडियो नहीं बना पए उदर साम को आए उदर से फिर सो गए तो फिर मैं सोची अभी वीडियो डाल दुए तो बाई बाई दोस्तों नमस्कार लैक सब्सक्राइब करना नहीं बुलिएगा